Hello friends, class twelfth I P के अकॉर्डिंग आज हम लोग अपने चैप्टर नंबर ग्यारह यानी कि सोसाइटल इम्पैक्ट के लास्ट टॉपिक को डिस्कस कर रहे हैं। इसमें हम लोग बात कर रहे हैं health concern with technology usage को लेकर के। दोस्तों, टेक्नोलॉजीज को यूज करना आज हमारी जरूरत बन चुकी है। हम चाहते हैं ज़्यादा से ज़्यादा टेक्नोलॉजीज को यूज़ करें, लेकिन दोस्तों कहीं ना कहीं ये जो टेक्नोलॉजीज हैं जिसको अगर हम गलत तरीके से यूज़ करें तो कहीं ना कहीं हमारी हेल्थ के ऊपर भी इसका इफेक्ट पड़ता है। तो यहाँ पर हम लोग ये बात करेंगे कि although technology has improved our life extremely, yet it should be used in moderate amount. इसको आप जानते हैं कि टेक्नोलॉजी की बहुत ज़्यादा यूज़ आ रही है, हम लोग बहुत इसको यूज़ भी करें, हमारी लाइफ को बहुत इम्प्रूव भी कर रहा है, लेकिन फिर भी इसको एक मॉडरेट अमाउंट में ही हमको इसको यूज़ करना चाहिए। ठीक है, excessive use of technology such as smartphone, हम लोग कई बार जो है वो स्मार्टफोन को बहुत ज़्यादा टाइम तक यूज़ करते हैं, या कंप्यूटर को, या ऑनलाइन गेम्स को, या सोशल मीडिया को अगर हम बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं तो कहीं ना कहीं दोस्तों ये हमारी हेल्थ से रिलेटेड प्रॉब्लम्स भी जनरेट करता है। यहाँ अगर हम लोग बात करें तो हम लोग कह सकते हैं कि कुछ कंसिडर कर सकते हैं हम यहाँ पर कुछ पॉइंट्स को लेकर के जो कहीं ना कहीं हमारे हेल्थ को प्रॉब्लम में डालता है। सबसे पहले अगर हम बात करें तो हम बात कर सकते हैं आई स्ट्रेन को लेकर के। देखिए, इस तरीके से कुछ लोग मोबाइल को यूज़ करते हैं, रात के टाइम में अंधेरे में फ़ोन को यूज़ करते हैं। हो सकता है आप भी हो, उसमें मैं भी होता हूँ कई बार। तो कई बार हम लोग ऐसा यूज़ करते हैं, लेकिन दोस्तों ज़्यादा देर तक अगर आप मोबाइल को अंधेरे में यूज़ करेंगे तो कहीं ना कहीं ये जो आपका मोबाइल है जो एक ब्लू लाइट जनरेट करता है, और ये ब्लू लाइट हमारी आंखों के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक होती है। ठीक है, तो यहाँ हम लोग बात कर सकते हैं कि यहाँ पर staring at screen for prolong period, बहुत ज़्यादा टाइम तक अगर आप उसको यूज़ करते हैं तो can lead to eye strain, आपकी आई स्ट्रेन हो सकती है, ड्राई आईज हो सकती है, या फिर ब्लर्ड विजन, आपकी जो देखने की क्षमता है मतलब ब्लर कर सकता है। कई बार ऐसा होता है कि हम लोग अगर ज़्यादा टाइम तक अगर स्क्रीन देखते हैं तो दोस्तों फिर थोड़ी देर बाद हमको कई बार, मतलब ऐसा मेरे साथ तो कई बार हुआ है कि मुझे कुछ चीज़ें जो एकदम धुंधली धुंधली दिखाई देती है, फिर थोड़ा सा मुझे गैप लेना पड़ता है। तो कई बार ऐसा होता है हमारी मजबूरी होती है, जैसे मैं कई बार कुछ कंटेंट बनाता हूँ तो कई घंटों तक मुझे बैठ करके कंटेंट को देखना पड़ता है, पढ़ना पड़ता है, उसमें इमेजेस वगैरह सब कुछ सेट करनी पड़ती है। तो इन सभी चीज़ों में हम लोग ये देख सकते हैं कि कहीं ना कहीं आई स्ट्रेन, ड्राई आइज या फिर ब्लर्ड विजन भी हो सकता है। और कई बार दोस्तों ज़्यादा आप इस मोबाइल को अगर यूज़ करते हैं तो हमारे लिए हेडेक भी होता है। ठीक है, ऐसे कुछ और इश्यूज भी हो सकते हैं। जनरली अगर हम बात करें तो ये किसके लिए होती है, किसके बेसिस पर होती है, क्योंकि वो हमारा जो स्क्रीन है हमारा, चाहे वो लैपटॉप का हो चाहे मोबाइल का हो, वो कहीं ना कहीं ब्लू लाइट को यहाँ प्रोड्यूस करता है और जो हमारी आंखों के लिए नुकसानदायक है। कई बार दोस्तों हम लोग बैठते भी ढंग से नहीं है। हमारे जैसे मोबाइल है तो मोबाइल में आपने इसी तरीके से हाथ कर रखे होते हैं, अंगूठों का जो आपका पोस्चर है वो ऐसा का ऐसा रहता है, गर्दन आपकी ऐसी रहती है, बैक जो है वो आपकी सही पोस्चर पे नहीं होती है। तो ये भी कहीं ना कहीं हमारे लिए कुछ नुकसान दे सकते हैं।
कह सकते हैं कि prolonged use of smartphone या फिर टैबलेट या फिर कंप्यूटर जो है वो कहीं ना कहीं हमारे पुअर पोस्चर की वजह से हमारे नेक स्ट्रेन या फिर बैक प्रॉब्लम्स को जनरेट करता है। This is increases when people bend over their devices. जब आप ढंग से नहीं बैठते हैं, टेढ़े मेढ़े बैठते हैं, तो फिर आपके लिए ऐसे इश्यूज भी हो सकते हैं। और ज़्यादा टाइम तक अगर आप मोबाइल यूज़ करें तो एक तो आपके बैठने का तरीका एकदम सही हो और फिर आपके आइज़ का जो डिस्टेंस है, आपकी स्क्रीन का, ठीक है, आपके हाथों का जो पोस्चर से जब आप टाइपिंग वगैरह करते हैं वो सब कुछ आपका सही होना चाहिए। लेकिन फिर भी दोस्तों बीच बीच में गैप लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसी टाइप से कह सकते हैं कि स्लीप जो है आपकी वो भी डिस्टर्ब होती है, आपकी नींद जो है वो भी डिस्टर्ब होती है अगर आप ज़्यादा देर तक मोबाइल देखते हैं। तो जो मैं आपसे अभी कह रहा था कि जो ब्लू लाइट जहाँ जनरेट करता है आपका फ़ोन या आपका लैपटॉप, उसकी वजह से दोस्तों हम लोग यहाँ ये कह सकते हैं कि जो अपने पास में मेलाटोनिन होता है वो यहाँ पर प्रोड्यूस होता है, जिसकी वजह से हमारे जो नींद का जो टाइम है, मतलब सोना जागना, ये सब कुछ ये मैनेज करता है। तो ये जो है वो डिस्टर्ब करेगा और इसकी वजह से हमारी नींद तक जो है वो कई बार ख़राब हो जाती है। मतलब नींद रात को देर तक नींद नहीं आना, वो सब इसी के भी एक, ये भी उसमें एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो कह सकते हैं the blue light जो आपके पास emitted by screens can interfere with the production of melatonin. तो जो मेलाटोनिन अपनी बॉडी में प्रोड्यूस होता है नेचुरली, उसको ये जो है वो इंटरफेयर करता है। ठीक है, ये है क्या, बेसिकली एक टाइप का हार्मोन है जो रेगुलेट करता है हमारी नींद को, potentially leading to sleep disturbance and insomnia. कई बार इंसोम्निया जैसी बीमारी तक हो सकती है, मतलब नींद नहीं आने की भी बीमारी हो सकती है अगर आप ज़्यादा देर तक इसको मोबाइल को यूज़ करते हैं। इसी टाइप से दोस्तों कुछ लोग जो है वो डिजिटल एडिक्शन होते हैं, मोबाइल एडिक्शन उनको बहुत ज़्यादा होता है। दिन भर वो लोग शायद सोशल मीडिया को ही यूज़ करेंगे, गेम्स को यूज़ करेंगे। तो excessive use of technologies particularly social media and gaming को लेकर के अगर आप बात करें तो कहीं ना कहीं दोस्तों ये हमारी मेंटल हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक हो सकता है। ऐसी अगर अपन बात करें तो ऐसा माना जाता है कि ये जो अपने डिवाइसेस हैं वो कहीं ना कहीं रेडिएशन जो है वो भी एक्सपोज करते हैं। तो रेडिएशंस की वजह से भी दोस्तों हमारी बॉडी को नुकसान पहुंचाया जा सकता है। तो कह सकते हैं जो सेल फोन है बेसिकली, तो उसकी वजह से भी हमको नुकसान हो सकता है। ऐसे ही अगर हम बात करें तो मेंटल हेल्थ इश्यूज हो सकते हैं, यानी कि इसमें अपने एंजाइटी हो सकती है, डिप्रेशंस में भी जा सकते हैं। ऐसे कई बार हम लोग अकेलापन महसूस करते हैं, फीलिंग ऑफ लोनलीनेस, ठीक है, ऐसे बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं क्योंकि सोशल मीडिया को यूज़ करके हम लोग महसूस भी करते हैं। इसमें दोस्तों कहीं ना कहीं ये हमारे लिए कंट्रीब्यूट करता है फियर ऑफ मिसिंग आउट, जिसको हम फोमो कहते हैं। तो कई बार आपने सुना होगा कि कुछ लोगों को फोमो होता है, मतलब उनको ऐसा डर रहता है ये हो जाएगा वो हो जाएगा, इस तरीके से ज़्यादातर जो लोग सोशल मीडिया को यूज़ करते हैं उनके लिए है।
ऐसे ही फिजिकल इनएक्टिविटी भी है अपने पास में। वो लोग जो ज़्यादातर मोबाइल्स को यूज़ करते हैं कहीं ना कहीं वो फिजिकल काम कम करते हैं, जैसे मोबाइल पे गेम खेल लिया लेकिन फिजिकल गेम नहीं खेला, तो ऐसे उनकी जो लाइफ स्टाइल है कहीं ना कहीं दोस्तों वो भी इनएक्टिव हो जाती है। तो यहाँ पर ऐसे पॉइंट्स को लेकर के भी देखें तो ऐसे भी कुछ हेल्थ जो रिस्क हैं वो भी अपने पास होते हैं। इसी टाइप से हम लोग कह सकते हैं इम्पैक्ट ऑफ ऑन हियरिंग। कई बार कुछ लोग, मतलब ज़्यादातर लोग दोस्तों मैं बात कर सकता हूँ, हेडफोन को ज़्यादातर यूज़ करते हैं, ईयरफोन और हेडफोन जो भी है दोस्तों। लाउड म्यूज़िक हम लोग यूज़ करते हैं, करना भी चाहिए क्योंकि हम लोग बड़े हो चुके हैं। अब कहने का मतलब है कई बार हम लोग बहुत एंजॉय करते हैं गानों को सुनते हुए, लेकिन आपको शायद ये पता होगा एक एक सर्वे था, मतलब उसके अकॉर्डिंग अगर बात करें, एक रिसर्च हुआ, ठीक है, एक स्टडी हुई जिसमें ये बताया गया था, जो कि नाइनटीन नाइंटी टू में हुई थी, ठीक है। इसमें ये बताया गया था कि जो बीस हेडफोन है इनको इनके ऊपर जो आ, काम किया गया, इसके ऊपर स्टडी की गई, जिसने ये बताया था कि अगर आप एक घंटे से ज़्यादा अगर आप मोबाइल इसका हेडफोन को यूज़ करते हैं, ठीक है, it has been said that using headphones increase the bacteria level in your ears over seven hundred times, सात सौ गुना आपके कान के जो बैक्टीरियाज हैं वो आपके बढ़ जाते हैं when used for more than one hour. अगर आप एक घंटे से ज़्यादा हेडफोन यूज़ करते तो लगभग सात सौ गुना हम लोग कह सकते हैं बैक्टीरियाज बढ़ जाते हैं दोस्तों, बहुत ज़्यादा बड़ी बात है। तो ये भी हमको एक नुकसान हो सकता है। और बाकी तो वही है, लाउडली म्यूजिक सुनने पर जो नुकसान होते हैं, कुछ लोग तो सुनना भी बंद हो चुका होता है, मतलब बहुत सारे इश्यूज हैं। ऐसे ही हम लोग ऐसे कुछ और भी बात कर सकते हैं कि to reduce this risk it's important to take breaks. आप बार बार अपने स्क्रीन से, आपके कंप्यूटर से कुछ गैप लीजिए, ठीक है, और आप कोशिश करें अच्छे से बैठ सके। Practice good postures, adjust screen settings to reduce blue light emissions. जो हमारे मोबाइल की सेटिंग्स हैं, ब्लू लाइट्स को आप कम करें, ठीक है, उसकी सेटिंग्स में चेंज करें। And maintain a balance between technologies and कह सकते हैं टेक्नोलॉजीज का यूज़ करना और साथ में हमारी जो एक्टिविटीज़ है एंड अदर एक्टिविटीज़ जो हमारी होती है उनको थोड़ा बैलेंस हमको करना पड़ेगा। एक इमेज में दोस्तों बहुत सारी चीज़ें हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पर इतने सारे इश्यूज हमारे सामने हो सकते हैं अगर हम मोबाइल को या अपने कंप्यूटर को बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। I hope दोस्तों सारे पॉइंट्स आपको अच्छे से समझ में आ चुके होंगे। तो ये एक लास्ट छोटा सा टॉपिक था जो आज हम लोग डिस्कस कर रहे थे। इसी तरीके से दोस्तों आज अपन इसको ख़त्म करते हैं, मिलते हैं हम लोग अपने अगले वीडियो में एक और नया टॉपिक दोस्तों मैं आप लोगों के लेके आने वाला हूँ एक नए चैप्टर के साथ। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप मेरे साथ जुड़े रहिए। Thank you.